दो हजाज चौविस में होने वाले लोकसभाज चुनाफ को लेकर बिहार में पहले से ही जुमानी जंग तेज हो गई है बीजेपी प्रदेश रध्यक्ष ने सियम नितीश कुमार पर तंच कसा है नितीश कुमार को सियासी तोर पर मिट्टी में मिला देंगे ये समराच चौधरी ने बयां दिया बीजेपी के कारण ही लालू यादव बने मसीहा समराच चौधरी ने ये भी कहा तो आप ये देखे कि किस तरह से महा गठबंदन पर तंच कसा गया ना केवल मुख्य मंतरी नितीश कुमार को बलकि पूर्व मुख्य मंतरी लालू प्रसाद यादब को भी घेरा गया है आपको बता दे कि 2024 में और 2025 में होने वाले चुनाख को लेकर कमिट्मेंट करना होगा समराच चौधरी के बायान पर सियम नितीश कुमार ने पलटवार किया है करा दीजिये कौन रोक रहा है सियम नितीश कुमार ने ये कहा यानि कि समराच चौधरी ने जो कहा था कि मिट्टी में मिला देंगे इस पर नितीश कुमार ने कहा कि करा दीजिये आपको रोग कौन रहा है ये सब जो बोल रहे हैं उसका कोई मतलम नहीं है क्या हम कभी इस तरह का बात बोलते हैं सीम नितीश कुमार ने ये भी कहा आज का लोगों को बुद्धी बिल्कुल नहीं है CM नितिश कुमार ने ये बयाद दिया तो आरोप प्रत्यारोप का दौर चल रहा है आपको सुलाते हैं क्या कुछ कहना है किस तरह सुजवानी जंक तेज है हमारे नेता नरेन मोधी जी के कमिटमेंट को जब उन्होंने पूरा किया 2020 में क्योंकि घोषना किया था कि हमारे मुखमंत्री नितिश कुमार होंगे उसके बार भी भाग गए तो अब जब भाग ही गए तो राजनितिक तोर पर हम लोग तो उनको मिटी में मिलाने का काम कीजिए यही मैं कहूंगा 2024 और 2025 में यह हम लोगों को पूरी तरह कमिटमेंट करना होगा साथियो जिस तरह उत्तर प्रदेश में अपरादी यतंगवादी और उगरवादी को मिटी में मिलाने का काम किया जा रहा है यहां राजनितिक तोर पर मिटीश कुमार जी को 2025 के चुनाओं में और 2024 के चुनाओं में यह कमिटमेंट कीजिए सब जो कोई बोलता है जिसके बोलने का बता यह हम कभी बोलते हैं इस अब तरह का बाद जो इस तरह के सब्दों का प्रियोग करता है तो समझ लिजिए कि बुद्धी नहीं है तो जो मन में करें बोले आप अच्छी तरह जान लिजिए असरत है आप सोच लिए अटल बिहारी बात देजी का कितना बड़ा सब्दों की रहे हैं कितना हम सब दिन प्रसंसा करते हैं तरह लोगों का कोई बोलता है करते हैं करते हैं